नेश्नलाइजेशन ओप कॉमर्शिल बेंक ये जो डेट है 19 जुलाई 1969 ये क्या है कि बेंकिंग इस्ट्रीम के अंदर जो है ये एतिहाशिक दिन रहा बेंकिंग जो इतिहाश है उसका इतिहाशिक दिन है ये बेंकिंग इतिहाश में एक इतिहाशिक दिन रहा है इस दिन क्या है कि जो ततकलिन जो प्रदान मंत्री थे ततकलिन जो प्रदान मंत्री थे उनका क्या नाम था उनका नाम था इंदरा गांदी तो इंदरा गांदी जी ने क्या किया कि उस वक्त जो नीजी जो बेंकों का नेस्टलाइजेशन हुआ था चोदा जो नीजी बेंक थे उनका नेस्टलाइजेशन हुआ था उनिस जुलाई 1969 गजब के बाद ये देखी कि जब इन बेंकों का नेशलाइजेशन हुआ था तो ततकली जो गौर्णर थे उसक्त के जो गौर्णर थे उसक्त के जो गौर्णर थे उनका नाम था लक्षमी कांथ जा इनको भी साइद इस नेसलाईजेशन का जो है पहले से उनको पता नहीं था ठीक है और ये इस तरह से इसको तयार किया गिया इंदरा गांदी जी के दुआरा कि उस वक्त जो निजिज गराने को जो चला रे देन बैंकों को निशानलाइज कर दिया गोर्मेंट की इससेदारही जो थी konnte 50san कर दी जिससे कि क्या हो गया?кि यह जो ते यह क्यों मेकर कन्ट्रोल में चले गए फेक है, बहुत बड़ा एतियाशिक दिन उनीज जूलाए 1969 बैंकिंग के इतियास के अंदर बहुती ऐत्रेसी क्या खी बहुत बड़ा चेंज रहा इस में क्या ता कि जो इंद्रा गांदी जी थे, उनका ये मानना था कि बेंकिंग जो है, वो ग्रामिन शेत्रों तक ले जाना जो है, बहुत जरूरी है, इसके लिए उन्होंने ये कठोर और ठोश कदम उठाया है, ठीक है, बलकि उनके आरोप की लगे थे, ये राजनेतिक लाप के लिए इसको उठाया गया है, लेकिन एक तरह से मानके चलिए कि ये, जो है, कि बेंकिंग इस्ट्री के अंदर बहुत इंपोर्टेंट दिन है, ठीक है, जो हमें पता होना चीए, नेशनलाइजेशन जो है, इसका डेफिनेशन आप लोगों को पता होना चीए, कि जब भी किसी बेंक के इंदर गुवर्मेंट की जो इसेधारी होती है, पाटनेशीप होती है, वो 50% स्यधिक होती है, तो वो नेशनलाइज बेंक कहलाते हैं, तो ध्यान रखिएगा, इस टाइम पे कितने बेंकों का नेशनलाइजेशन हुआ था, 14 बेंकों का नेशनलाइजेशन हुआ था, इस फर्स्ट नेश्टलाइजेशन वादा इसके अंदर जो चोदा बेंक थे इसके अंदर आपके Central Bank of India Central Bank of India इसके लाबा Bank of India जो था वो था पंजाब National Bank पंजाब National Bank Bank of Broda Bank of Broda United Commercial Bank Kenra Bank United Bank of India India, इलाबाद Bank, Indian Overseas Bank, Indian Bank, Bena Bank, Bank of Maharashtra यह जो बेंक थे इनका नेश्टलाइजेशन हुआ इनको जो निजी गराने थे उस वक्त के जो बड़े निजी गराने थे वो इनको चला रहे थे लेकिन 19 जुलाई 1969 को जो है इंदरा गांदी जी के द्वारा इनको नेश्टलाइज्ट उनने की गोश्ना की गई ठीक है ततकालिन जो गौर्णट थे लक्ष्मिकान थे जाथे ठीक है यह आपको पता होना चीए इसके लाव अगर बात करें जो सेकंड नेश्टलाइजेशन हुआ था यह पंद्र अप्रेल 19 एटी को हुआ था इसके अंदर कितने बैंकों का नेश्टलाइजेशन हुआ था जिसके अंदर विजिया बैंक कुछ सा बैंक था विजिया बैंक आंध्रा बैंक आंध्रा बैंक ओरियंतल कोमर्शिल बैंक पंजाब एंड सिंद बैंक इसके लावा cooperation bank था इसके लाव अगर बात करें तो new bank of India new bank of India जो था इन चाह बेंक को क्या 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 गया nationalization क्या गया ठीक है जो new bank of India था इसका 4 September 1990 को क्या है इसको किसमें सम्झाइब कर दिया गया पंजाब national bank के अंदर इसको सम्झाइब कर दिया गया अगर बात करें वर्तमान में जो है वर्तमान में अगर बात करें यानि कि 2019 और अगर 20 की अगर बात करें तो भारत में अभी present time पर जितना जो निस्टलिएक बेंक है जो राष्टरीक्रत बेंक है राष्ट्रीक्रत बेंक के जो संक्या वह कितनी है, बारा संक्या है, कितने बैंक है, बारा राष्ट्रिकरत बैंक है, ठीक है, अभी जो दस बैंकों का नेस्टलाइजेशन, दस बैंक जो थे जिसके अंदर पंजाब नेस्टनल बैंक, ORIENTAL BANK, और Corner Bank of Commerce United Bank, Kenra Bank, Syndicate Bank, Union Bank of India, Andra Bank, Operation Bank, इलाबाद बेंक और इंडिन जो बेंक था इन बेंक यानि कि इन जो दस बेंकों में हैं उनको चार बेंकों में क्या कर दिया गया समलित कर दिया गया था कितने बेंकों में चार बेंकों में समलित कर दिया गया, चार राश्ट्री गड़ बेंकों में इनको मर्ज कर दिया गया इन चार बेंकों के जो नाम है आपको पता होना चा करें कि जो चार बेंक हैं वो कों कों से हैं पंजाब नेश्णल बेंक पंजाब नेश्नल बेंक इसके लावा बात करें तो केंद्रा बैंक के अंदर इसके लाब आब बात करें तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और फॉर्थ नंबर इंडियन बैंक ठीक है पंजाब नेशनल जो बैंक है पंजाब नेशनल बैंक के अंदर जो कि जिन जिन को मर्च किया गया है औरियंटल औरियंटल बैंक अप औरियंटल बैंक अप जो कॉमर्स है इसको ओबीसी जो बैंक है इसको सामिल किया गिया इसके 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 बेंक ऑफ इंडिया की यूनियन बेंक ऑफ इंडिया की अगर बात करें तो यूनियन बेंक ऑफ इंडिया के अंदर जो आंद्रा बेंक इसको सामिल किया गिया इसके अलावा बात करें तो जो कॉर्पोरेशन बेंक था कॉर्पोरेशन बेंक था उसको सामिल किया गिया ठीक है टाइम पे भारत में कितने राश्ट्रिकरत बेंक हैं, बारा राश्ट्रिकरत बेंक हैं, पंजाब नेशनल बेंक, केंदरा बेंक, यूनियन बेंक ओफ इंडिया, इंडियन बेंक, इसके लिए अगर बात करें, तो बेंक ओफ, बेंक ओफ, बडोदा, बेंक ओफ इंडिया, ब बोर्सीज बैंक, पंजाब, एंड सिंद बैंक, ठीक है, यूगो बैंक, एंड यूगो बैंक एक, एंड बैंक ओफ, महाराष्ट्र और स्टेट बैंक ओफ इंडिया आठ बैंक किये और चार बैंक किये, टोटल मिलाके जो है, बारा बैंक प्रिजन टाइम पे राष्ट्रेकरत बैंक है